नमस्कार स्वागत्यापका हमारे चंचार यागंदर मिशा में नमक से सबसे जल्दी लोग करोड़पती क्यों हो जाते हैं? आप भी बन सकते हैं जल्दी अमीर दोस्तों आखिर नमक से सबसे जल्दी लोग धनवान क्यों हो जाते हैं? क्यूं नमक से सबसे जल्दी पैसा चुम्बक की तरह आता है जानिये इसके पीछे की सच्चाई दोस्तो नमक जो है हर घर में बड़े ही आसानी से मिल जाता है आपको बता दे कि खाने में नमक कम हो तो खाना बेश्वाद लगता है थोड़ा सा नमक आपके खाने को लजीज बना देता है जबसे नमक की खोज हुई है तभी से ही ये माना जा रहा है कि इसमें नकरात्मक उर्जा को दोर करने की अद्बुत सक्ती होती है वास्तु बिज्ञान के अनुसार नमक घर में शकरात्मक उर्जा का संचार बहुत तेजी से करता है कहा जाता है कि जहां पर नमक नहीं होता वहां पर भूत प्रेश बास करते हैं और ऐसे घरों में शुक्षम्रद्धी भी नहीं होती ऐसे में हम ये जानते हैं कि नमक का ये उपाय करने से सबसे जल्दी बेक्ति करोड़पती क्यों हो जाता है तो चलिए जानते हैं नमक का वो चमतकारी उपाय जो रातो रात बदल सकता है आपकी किस्मत लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे रुक्ष्ट करते हैं बीड़ को लाइक करिएगा और दोस्तों को भी जद़ जद़ शेयर कर दीजेगा और यदि पहली बार आए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा दोस्तों वास्तों सास्त्र के अंसवार नमक में एक अलग तरह का आकर्शन होता है और इसी बेज़े से नमक का इस्तिमाल कई मंत्र और तंत्र के टोने टोटके में भी किये जाते हैं ऐसा कहा जाता है कि नमक नकरात्म कुर्जा को नश्ट कर सकरात्म कुर्जा को अपनी ओरा कर्सित करता है। कुछ लोग तो वसी करण के लिए भी नमक का बहुत उपयोग करते हैं। तंत्र के अंसार अगर नमक को शही तंत्र मंत्र कह शाथ प्रियोक किये जाए तो आपको रात Prime धनबान भी बना शकता है करोरपती भी बना शकता है दोस्तो नमबर वन नमक और काँच ये दोनों ही राहू के कारक होते हैं इसलिए यदि आप नमक को काँच के गलास में भरकर या काँच के बरतन पर भरकर सोचाले इस्थान पर रखेंगे तो वहां से नकरात्म कुर्जा का नास होता है साथी इस उपाई से मौझूद सोख्ष की टाणू वहां पर नश्थ हो जाते हैं सोचाले में सबसे अधिक नकरात्म कुर्जा होती है एसलिए ये उपाई उसे दूर कर देगा दोस्तो नमबर दो नमक का पोँचा करे माला माल बैगानिक दृष्टे से भी ये उपाई बहुत ही कारगर है जब भी आप घर में पोँचा लगाएं तो उसमें कुछ नमक मिला दें हपते में कम से कम एक या दो बार नमक का पोँचा अवश्य लगाएं शीगर ही दन की प परवेस करने के लिए आकरसित करती है माता लक्षमी कृपा बरस्ती है दोस्तो नमबर तीन नमक को काच की थेली में भर कर उसमें अंदर उसके अंदर चार पांच लौंग डाल दें ऐसा करने से घर में धनकी बरकत हमेशा बनी रहती है और माता लक्षमी जी भी परसन रहत दोस्तो नमबर चार नमक बाले पानी से हाथ पैर धोने से या इश्नान करने से बहुत अधिक लाव होता है इससे आपका सरीर फ्रेस होता है और अंदर पुजिविटी एनर्जी आती है साथी नमक बाले पानी से इश्नान करने से नेंद बहुत अच्छी आती है और बीमारी दोस्तो नमबर पांच ब्यक्ति को सबसे ज़्यादा लाबतब होता है जब ये उपाई करें हर सनिवार के दिन थोड़ा नमक ले लें 200 ग्राम काली डाल ले लें 500 ग्राम चावल और लाल सुखी मिर्च इन सभी चीजों को दान करने पर ब्यक्ति का भाग प्रबल होता है और इसलिए ये काम अवश्य करें क्योंकि ये काम मैं भी करता हूं और मुझे इसका लाब भरपूर तरीके से होता है दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि धनकी देवी माता लक्ष्मी सदैब आपके साथ रहें हर सुक्स दुख सुक में माता रानी साथ दें तो कमेंट बाक्स मे अवश्य लिखें जै माता लक्ष्मी और हाँ एक लाइक तो बनता है दोस्तों आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें जदद जद शेयर करें और चनल को सब्सक्राइब करिएगा जै माता लक्ष्मी